स्वागत दोस्तों आपका हमारे चैनल स्कूप ओफ दर डे में अस दुनिया में कववा एक ऐसा प्राड़ी है जिसे किसी अच्छे या बुरे की जानगारी उसके घटने की पहले ही हो जाती है दरसल प्राचीन समय से ही हमारे समाज में कववा को लेकर शुब और शुब अब सगून सगून इत्यादे से जुड़ी बातों का उलेक किया गया है पता दे कि सगून सास्तर में कववा से जुड़ी अनेक रोसक जानकारियों के बारे में बताया गया है करकश आवास के कारण कववे को अब शगुन पक्षी माना जाता है कववे को शास्त्रों में यम का दूद भी बताया गया है माना जाता है कि कववा यमलोक में जाकर पृत्वी वासियों के विशे में यमराज को जानकारी देता है ये आने वाले समय को पहले से जान लेता है आई जानते हैं कि कववे के किस तरह के व्यभार को शुब और अशुब शगुन के रूप में जाना जाता है ऐसी मानेता है कि कववे का जुंड आकर घर की छट पर शोर करे और आपस में लड़ने लगे तो ये संकेत है घर के मालिक पर संकटाने का कवव अगर मूं में रोटी या मास का तुकड़ा लिए नजर आए तो ये संकेत है कि आपकी कोई बड़ी इच्छा पूरी होगी सपने में कवव देखने का साफ मतलब है कि आपके घर कोई महमान आ सकता है वैसे तो सपने में कवव देखना बड़ा ही शुभ बताया जाता है लेकिन अगर आपके सपने में आपको एक ही साथ बहुत सारे कववे दिखाई देते हैं और वो किसी खाने पर छपटा मार रहे हैं तो इस सपने को बहुत ही अशुब माना जाता है सुभा सोकर उठी और देखे की घर पर आकर कववा काउ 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 की रट लगा रहा है तो ये संकेत है आपके घर कोई महमान आने वाला है बैसाग के महीने में ये कववा हरे भरे ब्रिच पर अपने घोशले का निलमार कड़े तो ये बारिश होने का संकेत देता है जैसे कि होता है कि गाउ में जब खेती का शमय आता है तो कुछ लोगों को चिंता रहता है कि सुखा ना पर जाए इस पतार की समस्याएं होती है लेकिन अगर आप कववा इस बैसाग के महीने में ऐसा करता है नजर आता है तो समझ लेजिए कि आपके याँ सुखा नहीं परने वाला है और ये जो हो बारिश का शंकेत देता है और जो कववे होते हैं न दोस्तों इनके बारे में तंतर सार में बहुत कुछ कहा गया है तो यदि कववा एक ही अंडा दे तो इसे कारुणा कहा जाता है इससे अच्छी वर्सा वा अच्छी पैदावार के संकेत समझना चाहिए यदि दो अंडे दे तो इसे अगनी कहा जाता है ऐसी स्थिती में अल्प वर्सा होती है यानि की कम वर्सा होती है तीन अंडों को वायू कहा जाता है यह भी सुभ संकेत नहीं माना जाता कवा यदी चार अंडे दे तो इसे इंद्र कहा जाता है इसे अत्यांत सुभ माना गया है तो दोस्तों उमीद करता हूँ यह जानकारी पसंदाई होगी और ऐसी ही रहसे में जानकारी आप पाने के लिए हमसे आप जुड़े रहे हैं तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई और जानस पहले हमारी वीडियो पर लाइक और कमेंट करना ना भूले और दोस्तों हमारे चैनल स्कूप अवदा डेको जरूर सब्सक्राइब करें